गाउं मच्रोली में बिजली की समझे को लेको गाउं मच्रोली को चोबिस गंटे बिजली दी जाएगी ग्रामाशियों का कहना था कि बिजली भी बाग दोवारा उनके मीटर भी बाहर पूल पर लगा दिये गए हैं और उन्होंने बता कि अब दिन में और रात में कुल मिला कर उनको दो गंटे से भी कम बिजली दी जा रही है और उसमें भी कई बारकट लगाए जाते हैं वहीं उन्हें बताए कि रात को तो मच्छर काड़ते हैं और पीने के पानी और पस्वों को नहलाने और पानी पिलाने की दिखते उनके सामने आ रही है वही उन्होंने बता कि इसी समस्या को लेकर और गाउम मच्रुली के पाउर हाउस पर आये हैं और उन्होंने मांग की है कि सरकार उनकी इस मांग को पूरा करे और जल्द से जल्द उन्हें बिजली देने के लिए अधिकारियों को आदेश दे वही उन्होंने बताया कि कई बा लाइट दी जाए इसी समिश्या को लेकर गरामवासी मगाव मत्रोली के पारो हाउस पर इकटा हुए और ओ देर रात से ही यहां पर डटे वे हैं और उनकी मांग की सरकार उनकी समिश्या को देखते हुए है जो बिजली की समिश्या उनको उनके सामने आ रही है उसे जल्द से बता कि अगर सरकार ने उनकी इस समस्या की और कोई ध्यान दिया तो उनका ये ध्रना परदर्शन इसी तरह जारी रहेगा आपको बता दे कि तीन दिन पहले भी गाउ मत्रोली के लोग पाउर हॉस पर इकटा हुए थे और बिजली विबाग के खिलाब उन्होंने परदर्शन भी किया था और अधिकारियों दोवारा उन्हें अस्वसंद दिया गा था उनकी इस समस्या को जल्द ही धूर किया जाएगा पर तीन दिन उज़र जाने के बाद भी समस्या जो की दियो बनी हुई है यह बिजली का जी बिजली को समझ जाओं की चलते हुए गाओं की नाम पावराउस है गाओं ने जमीन दी हुई है मेरे प्लान में एक सर्पंच हूँ बल्राज तो समब्ड मेरे प्लान में यह पावराउस का उद्वाटन हुआ था तो जब आमने कोई मुआजा ने ले हैं सरकार प्रशासन का यह था कि जब जगमगी योजना में मारा गाओं क्यों नहीं करे जा रहा है तो अब कर देना चीए और यह जब 26 जनुरी 2022 को लागो उना था बार में भी आ गया था प्रशासन की तरफ से अधिकारियों ने बोल ला था कि वह हम जगमगी योजना में ले देंगे तो क्यों नहीं लिया जा रहा है जब सारी की परिकरिया पुरी हो चुकी है सारे मीटर बार लग चुके हैं तो दूसरे गाओं को हमारे दूसरे गाओं में लाइट रहती है और अमारे गाओं में लाइट नहीं है तो यह बड़े बच्चे भी मच्छ रखा रह पुरे गाउं का डिमांड है ये अपनी मनमानी करते हैं लाइट ने देते हैं पिछे से उपर से कह रहे हैं क्यों बिजलिगी दिखत है। दो गड़े होन्ते, टौपर से कट है तो इ। वतर का ने पता लग जया है? क्यों बेठ्ठे यहां पर बिजली का समस्था बिजली बाल दी लिए बिजली आल दी नहीं तो अरे बिजली बाद पाड़ी भी निए पिजली क्या मांगे आप यह मांग तो बिजली की है जो बिजली जो फिस्ट बिजली आप लोग अरोंग चया मांगे जो मांगे आप लोग की आरा कंटे और उन्हों पाड़ी नहीं कुछ आपने खिर लागारे लेगा जो प्रिस्ट होगी क्या सब्सक्राइब द्으 लोगव की आप निए करने आप लोग की आरा कंटे खेता इस गाउं में कम से कम 10 दिन से लाइट नहीं आ रही इसी गाउं से इंडिश्ट्री की लाइट गई है वो 24 गंटे चल रही है गाउं में सिरफ दो गंटे लाइट आती आदे आदे गंटे के कट के साथ बजे आगी तो साड़े साथ बागी साड़े आठ आगी तो नो बागी जब तक टूबल चलाते हैं, पानी की इतनी सबस्या खे रहागी है घाउ में। कि टूबल चलाते हैं एतने पाइप में पानी आया इतने लाइट भाग गी। गाउं में ना पानी है ना बिजली है और पूरी रात से पूरा गाउं बैठा है पर सासन की तरब से कोई भी समाधान नहीं निकला है SDOJ आए है वो अपनी बात प्याड़े हुए है कि जी हम तो 6 गंटे देंगे हम तो 2 गंटे देंगे हम तो 3 गंटे देंगे हमारी मांग ये है कि जब भी पाउराउस में लाइट आए हमारे गाउं में लाइट नहीं जाने चाहिए किसी की बगाओ किसी की लियाओ हमें कोई मतलब नहीं दूसरी बात गाउं में पूरे दिन से लाइट कटी होई ही है उसकी दिन मेंकर नहीं कि नगत्त ना इस A एक एक गर्मेक एक इन्वेटर आद्धे गंटे में चार्ज हो जाएगा पानी तक कि इतनी समश्या होगी है कि कोई भी समाधान किसी की तरफ से नहीं है कोई सरपंच का समाधान नहीं है कोई पूरी रात से हम 200-300 वच्चे यहां बैठे हैं किसी की तरफ से कोई समाधान नहीं है 112 नंबर वाले आते हैं वह देखके चले गई संडे को सब नियासवासन दिया ताला रात लगाया है जब इंड़िस्ट्री में लाइट चल रही थी गाउं में लाइट नहीं थी जब ताला कुझा नहीं होता जब तक ताला रहेगा अभी भी कोई सदर आजें हमारी बात सुनेणने स्थ कोई दिककत नहीं है हम्तों शिर्ब अपनी समस्या का Mao bought I'm Samalka से इसभी तहलका के लिए रतललाल की रिपोड झाल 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 किसने कितना काम किया, किसने किया विकास, क्या हैं गाउं के मौजूदा हालाद, रामिन किसे देंगे अपना वोट, नाम पर या काम पर, पूछेंगे हम बताएंगे आप, खास कारे कराम, पंचायती सरकार